हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक ऐसी स्पेशल ख़ास मिठाई जिसको देखते ही मुंह में पानी आ जाएगा। एक कप सूजी से बनाने वाले हैं आज हम इतनी रस भरी रसीली मिठाई कि इसको खाने के बाद आप कहेंगे कि ये रेसिपी पहले क्यों नहीं बताई। खाने में बहुत मज़ेदार, मीठी सी और ये देखिए इतनी जूसी, और इसको बनाना है बहुत आसान। तो चलिए बिना देर करे फटाफट से वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। तो इस रसीली मिठाई को बनाने के लिए हमें चाहिए एक कटोरी सूजी। आप मेज़रमेंट के लिए कोई भी कप या कटोरी सेट कर लीजिएगा, तो मैंने यहाँ पर कटोरी से ही सारा मेज़रमेंट किया है। एक कटोरी सूजी ले लेना है और अगर आपके पास बहुत ज़्यादा मोटी सूजी हो तो उसको मिक्सर में चला लेना है। आपको कोशिश करना है कि मीडियम साइज़ की या बारीक साइज़ की सूजी लें। अब एक कढ़ाई ले लेना है और उसमें दो चम्मच घी डाल देना है। दो टीस्पून घी डालेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं डालना है। उसके बाद जिस कटोरी से हमें सूजी लेना है ना, उसी कटोरी से हमें यहाँ पे डालना है दूध। और आप सोच रहे होंगे दूध की जगह पानी भी डाल सकते हैं। हाँ, आप पानी डाल सकते हैं, बट जो टेक्सचर और जो टेस्ट दूध से आएगा वो पानी से नहीं आएगा। तो मैंने यहाँ पर डेढ़ कटोरी दूध यहाँ पे यूज़ किया है। दूध आप रूम टेम्परेचर का ले सकते हैं और आप कोशिश कीजिएगा फुल फैट वाला दूध लेंगे। जितना क्रीमी आपका दूध होगा, जितना गाढ़ा दूध होगा, उतनी ही बढ़िया ये मिठाई बनकर तैयार होगी। दूध को हमें बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है, हल्का सा ही इसमें डालने के बाद हमें क्या करना है, इसमें सूजी डाल देना है। उबले हुए और बहुत ज़्यादा गर्म दूध में आप सूजी डालेंगे तो इसमें लम्स पड़ने लग जाएंगे। तो हल्के कुनकुने दूध में ही हमें इस तरह से सूजी डाल करके इसको फटाफट से मिक्स करना है। विद इन सेकेंड्स ही यहाँ पर सूजी दूध को पीने लग जाएगी और बहुत जल्दी से थिक होने लग जाती है। बहुत ज़्यादा टाइम इसको नहीं लगता है, बट आपको बस एक चीज़ का ध्यान रखना है कि इसको फटाफट से आपको एक ही डायरेक्शन में चलाते जाना है इस तरीके से। इससे क्या होगा, सूजी बहुत जल्दी से थिक होने लग जाएगी, डो के फॉर्म में आने लग जाएगी और यहाँ पर लम्स बिल्कुल भी नहीं पड़ेंगे। तो देखिए कुछ ही सेकंड्स हुए, पूरा एक मिनट भी नहीं हुआ और यहाँ पे सूजी इस तरीके से थिक होने लग गई है, डो के फॉर्म में आने लग गई है। तो जब इस तरीके से सूजी डो के फॉर्म में आ जाएगी तो हमें क्या करना, फ्लेम को ऑफ कर देना है। बहुत ज़्यादा इसको नहीं पकाना है, नहीं तो सूजी बहुत ज़्यादा थिक हो जाएगी, तो जो हमारी सूजी की रस भरी मिठाई है वो अच्छे से नहीं बन पाएगी। अब मैंने यहाँ पर फ्लेम को ऑफ कर दिया और उसके बाद एक मिनट तक कढ़ाई में ही इसको इस तरीके से फैलाते हुए चलाना है। इससे क्या होगा, सूजी अच्छे से फूल जाएगी और ये ना अच्छे से सॉफ्ट होने लग जाएगी। यहाँ पर देखिए मैंने यहाँ पर फ्लेम को ऑफ कर दिया था और ये सूजी जो है कढ़ाई छोड़ने लग गई है और एक जगह पर इकट्ठी होने लग गई है, मतलब परफेक्ट इसका डो बनकर तैयार हो गया है। अब हमें क्या करना है, इसको साइड में रख देना है हल्का सा ठंडा होने के लिए। तब तक फटाफट से हम दूसरी तरफ यहाँ पर चाशनी बना लेते हैं। तो ज़्यादा बर्तन गंदे ना करते हुए मैंने उसी कढ़ाई को खाली कर दिया था और कढ़ाई में मैंने यहाँ पर डाल दिया डेढ़ कटोरी चीनी और चीनी के साथ ही हमें यहाँ पर जितनी चीनी लेना है उतना ही पानी डाल देना है। हम जो चाशनी बना रहे हैं बहुत ज़्यादा थिक नहीं बनाने वाले हैं, जैसे आप gulabjamun की चाशनी बनाते हैं उस तरीके की चिपचिपी चाशनी बनाना है। साथ ही में मैंने इसमें ऐड कर दिया है केसर।
केसर से क्या होता है, बहुत बढ़िया सा फ्लेवर तो आता ही है चाशनी में, मिठाई में, साथ ही साथ बहुत अच्छा सा कलर आता है। अब हमें इसको उबलने देना है और आप इसको मीडियम फ्लेम पर उबलने के लिए छोड़ दीजिएगा, तब तक हम दूसरी तैयारी कर लेते हैं। आप यकीन मानिएगा ये मिठाई 10 से 15 मिनट में बनकर तैयार हो जाती है अगर आप इसी तरीके से काम करेंगे तो। मैंने यहाँ पर थाली में डालकर इसको हल्का सा ठंडा रखना है और यहाँ पर इलायची पाउडर डाल दिया है, साथ में 2 से 3 चम्मच मिल्क पाउडर डाल देना है। मिल्क पाउडर डालने से क्या होगा, इसमें जो मावे का मिठाई का टेस्ट होता है, मावे की gulabjamun वाला टेस्ट होता है ना, बस वही टेस्ट आने वाला है। बहुत ही बढ़िया सा टेस्ट आएगा। अब इसको गर्म इतना रखना है कि आप इसको आराम से हाथ लगा पाएँ। आप इसको ठंडा कर देंगे तो ये हमारी मिठाई टूटने लग जाएगी। अब हमें इसमें थोड़ी सी मेहनत करना है, थोड़ा सा टाइम देना है और लगातार इसको 5 से 6 मिनट तक बढ़िया सा चिकना करना है। इस तरीके से मसलते जाएंगे और इसको चिकना करते जाएंगे। अगर हाथों में चिपक रहा है तो थोड़ा सा घी लगा लेंगे या ऑयल भी लगा सकते हैं और इस तरीके से बढ़िया से इसको चिकना करते जाएंगे। आपको इसको तब तक चिकना करना है जब तक कि जो डो है उसका कलर हल्का सा वाइट ना होने लग जाए और जो अभी हाथों में चिपक रहा है ना, ये हाथों में चिपकना छोड़ देगा, बर्तन से भी बिल्कुल चिपकना छोड़ देगा। देखिए हाथ बिल्कुल साफ हो गए हैं ना, यहाँ पे बर्तन से भी बिल्कुल नहीं चिपक रहा है। तो इतना ही हमें इसको चिकना करना है। इस चीज़ पे आपको खास ध्यान देना है। ये स्टेप अगर आपने मिस कर दिया तो आपकी जो सूजी की मिठाई है बिल्कुल भी अच्छी नहीं बनेगी, टूटेगी फूटेगी। तो यहाँ पर बिल्कुल डो के जैसा हो गया और आप देखिए कितना जुड़ा जुड़ा सा ये डो बनकर तैयार हुआ, बिल्कुल भी टूट फूट नहीं रहा है। तो बस इसी तरीके का हमें इसको डो बनाकर तैयार करना है, बिल्कुल साफ हाथ हो जाए इस तरीके का।
अच्छा, हम दूसरी तरफ देख लेते हैं हमारी चाशनी। तो जितनी देर में डो हमारा चिकना हुआ उतनी देर में हमारी चाशनी भी बनकर तैयार हो गई है। अब हम इसको चेक कर लेते हैं तो देखिए एकदम चिपचिपी चाशनी बनकर तैयार हुई है। हमें इसमें कोई भी तार वगैरह नहीं बनाना है, बस चिपचिपी सी हमारी चाशनी बनकर तैयार हो गई है। इसको साइड में रख देते हैं। दूसरी तरफ हाथों में थोड़ा सा ऑयल या घी लगा लेना है और डो के छोटे छोटे से पोर्शन तोड़ लीजिएगा आप। और अब हमें इनको शेप दे देना है। मैंने यहाँ पर पेड़े का शेप दिया है, आप इनको बॉल का शेप दे सकते हैं, सिलेंड्रिकल शेप दे सकते हैं, जैसा भी आपको पसंद आए आप अपने मनपसंद आकार में इसको शेप दे सकते हैं। हमने इसको इतना चिकना कर लिया है कि इसको शेप देने में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आएगी। बस आपको ध्यान रखना है कि बिल्कुल भी क्रैक्स नहीं रहना चाहिए। अगर आप इसकी बॉल्स या जो भी शेप दे रहे हैं उसमें क्रैक्स रह जाएगा तो जब हम इसको तलेंगे ना तो ये टूटने लग जाएगी। तो यहाँ पर सारे के सारे पेड़े मैंने इस तरीके से बनाकर तैयार कर लिए हैं। अब हम यहाँ पर ऑयल को दूसरी तरफ मैंने गर्म करने के लिए रख दिया था। देखिए इसको चेक कर लेते हैं। एक छोटा सा बॉल मैंने जब इसमें डाला तो एकदम से ये ऊपर आ रहा है। तो इसको जब हम बनाते हैं सूजी की मिठाई तो ख़ास बात इसको तलने में ध्यान रखना है। अगर आपने ऑयल इसको सही टेम्परेचर पर रखा, सही से तला तो एकदम परफेक्ट बनेगी।
ऑयल को मीडियम फ्लेम पर रखना है आपको, ठंडे में आप तलेंगे तो ये टूटने बिखरने लग जाएगी और बहुत ज़्यादा तेज़ होगा तो ये अंदर से कच्ची रह जाएगी। मीडियम टू हाई फ्लेम पर अच्छे से डाल करके बढ़िया से कलर आने तक हमें इनको अच्छे से तल लेना है। देखिए इस तरह से उलटते पलटते रहेंगे और अगर फ्लेम आपने एकदम सही रखी ना तो ये बिल्कुल भी नहीं टूटेंगी। अक्सर हम जब नॉर्मल मावे की gulabjamun बनाते हैं तो हम इसको लो फ्लेम पर तलते हैं तो क्या होता है कि वो अच्छे से तल जाती है, बट अगर आपने इसको लो फ्लेम पर तला तो ये टूटने बिखरने लग जाएगी। देखिए बिल्कुल भी नहीं टूटी और कितना बढ़िया सा कलर आ गया है। तो मैं क्या करूँगी, इसी तरीके से सारी के सारी हमारी sujikegulabjamun या सूजी की मिठाई को तल लूँगी। और उसके बाद मैंने यहाँ पर चाशनी को एक बाउल में डाल दिया है और एक एक करके मैं सारी की सारी मिठाई इसमें डाल दूँगी। और अब हमें क्या करना है, स्पून से इसको थोड़ा सा दबा देना है और जितना आपके पास ज़्यादा टाइम है तो आप ज़्यादा देर के लिए रखिए, नहीं तो इसको तीन से चार घंटे के लिए आप इसको छोड़ दीजिएगा ऐसे ही ढक करके। इससे क्या होगा, अंदर तक ये चाशनी पी लेगी, बहुत जूसी हो जाएगी। मैंने दोनों बैचेस में डाल दिए हैं और इसको ढक करके अब मैं रख दूँगी। देखिए तीन से चार घंटे के बाद कितनी बढ़िया से ये फूल गई है, कितना अच्छा सा कलर आ गया है और अंदर तक हो गई है जूसी। फ्रेंड्स, अगर आप मेरी बताई हुई छोटी-छोटी बातों का ध्यान रखेंगे ना तो ये सूजी की मिठाई एकदम परफेक्ट तरीके से बना पाएंगे। देखिए कितनी बढ़िया जूसी और फूली फूली रस भरी ये मिठाई बनकर तैयार है। बाद में मैंने इसको थोड़ा सा गार्निश कर दिया था, जिससे ये देखने के साथ-साथ खाने में भी बहुत ज़्यादा मज़ेदार हो गई थी। इसको ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और वीडियो थोड़ी भी अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।